हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले।
Gyan ki shakti चैनल पर अर्थशास्त्र की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम अर्थशास्त्र विषय के अंतर्गत ये टॉपिक ले रहे हैं भू सुधार। आज का प्रश्न है, भू सुधार से क्या आशय है या भू सुधार से आप क्या समझते हैं? भारत में भू सुधार कार्यक्रमों की प्रगति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, इसे अधिक सफल बनाने के लिए कुछ अपने सुझाव दीजिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भू सुधार का अर्थ एवं परिभाषाएँ, क्या अर्थ है इसका, क्या परिभाषाएँ हैं। नंबर वन, परंपरागत अर्थ। भूमि सुधार का आशय छोटे कृषकों एवं कृषि श्रमिकों के लाभार्थ भूमि स्वामित्व के पुनर्वितरण से लगाया जाता है। व्यापक अर्थ में कृषि संगठन अथवा भू धारण की संस्थागत व्यवस्था में होने वाले प्रत्येक परिवर्तन को भूधारण में सम्मिलित करते हैं। नंबर तीन, प्रोफेसर गुन्नार मिर्डल के शब्दों में भूमि सुधार व्यक्ति और भूमि के संबंधों में नियोजन और संस्थागत पुनर्गठन है। अब विस्तार पूर्वक देखिए, सामान्यतः भूमि सुधार को का अर्थ मध्यस्थों की समाप्ति, काश्तकारी पद्धति में सुधार तथा जोतों के सीमा निर्धारण से लिया जाता है, परंतु व्यापक अर्थ में भूमिहीन श्रमिकों की दशा में सुधार, चकबंदी तथा भूमि की उन्नति एवं विकास और सहकारी कृषि के विस्तार को भी भूमि सुधार के अंतर्गत शामिल किया जाता है। इस प्रकार भूमि सुधारों में भूधारण प्रणाली, जोतों के आकार, जोतों जोतों से हमारा मतलब खेतों से, खेतों का आकार, कृषि पद्धति के वे समस्त परिवर्तन जिनकी सहायता से उत्पादन वृद्धि एवं सामाजिक न्याय का वातावरण बनता है, ये सारी चीज़ें भूमि सुधार में या भू सुधार में शामिल होती हैं। अब भारत में भू सुधार कार्यक्रम हैं कौन से? तो देखिए इसमें नंबर एक है मध्यस्थों की समाप्ति। जिस समय देश स्वतंत्र हुआ लगभग 40 प्रतिशत कृषि क्षेत्र पर जमींदारों, जागीरदारों तथा मध्यस्थों का प्रभुत्व था। प्रथम दो पंचवर्षीय योजनाओं में इन मध्यस्थों को पूर्ण उन्मूलन कर दिया गया। उन्मूलन का मतलब समाप्त कर दिया गया उन मध्यस्थों को। काश्तकारी सुधार, काश्तकारी सुधार निम्नवत हैं। नंबर एक, लगान नियमन। पहले काश्तकार तथा बटाईदार बटाईदार जो कि किसी जमींदार की भूमि को बटाई पर बोते थे फिफ्टी परसेंट पर, उपज का आधे से अधिक भाग भूस्वामी को लगान के रूप में देते थे। इस सुधार के अंतर्गत लगान की अधिकतम मात्रा एक बटा पाँच या एक बटा चार निर्धारित की गई थी। नंबर दो, भूस्वामित्व की सुरक्षा। इसका अर्थ है काश्तकारों का भूमि पर स्थायी अधिकार होना। द्वितीय योजना काल में योजना आयोग ने सुझाव दिया कि ऐच्छिक परित्याग के मामलों का पंजीयन किया जाए तथा यह प्रतिबंध लगाया जाए कि ऐच्छिक परित्याग के बाद भी भूस्वामी केवल काश्त की जाने वाली भूमि की मात्रा का ही स्वामी माना जाएगा। नंबर तीन, स्वयं काश्त में भूमि का पुनर्ग्रहण। पुनर्ग्रहण नियमों की दृष्टि से समस्त राज्यों को चार भागों में बांटा जा सकता है। पहला, पहले समूह में वे राज्य हैं जहाँ काश्तकारों को पूर्ण सुरक्षा प्राप्त की गई है। इन राज्यों में भूस्वामियों को पुनः भूमि प्राप्त करने की आज्ञा नहीं मिली है। ये राज्य हैं बंगाल, उत्तर प्रदेश एवं दिल्ली। दूसरा, दूसरे समूह में वे राज्य आते हैं जहाँ भूमि स्वामियों को निजी कृषि के लिए एक सीमित क्षेत्र मिल सकता है, परंतु साथ में ये शर्त है कि काश्तकार के पास एक न्यूनतम क्षेत्र अवश्य छोड़ना होगा। ये राज्य हैं बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, ओडिशा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर तथा केरल। तीसरे समूह में पंजाब तथा असम राज्य आते हैं। इन राज्यों में काश्तकारों को अन्यत्र भूमि प्रदान की जाएगी। इसके पश्चात पुनर्ग्रहण हो सकता है। भूमि ढूँढने का उत्तरदायित्व राज्यों को सौंपा गया है। चौथे समूह में आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु की गिनती होती है, जहाँ भूस्वामियों को पुनः भूमि प्राप्त करने का अधिकार इस शर्त पर दिया गया है कि वे निर्धारित सीमा से अधिक भूमि प्राप्त नहीं कर सकते, परंतु काश्तकार के लिए किसी न्यूनतम क्षेत्र का निर्धारण नहीं किया गया। इस अवस्था से काश्तकारों को संपूर्ण कृषि योग्य क्षेत्र में 9 प्रतिशत भाग में पूर्ण सुरक्षा, उनसठ प्रतिशत भाग में आंशिक सुरक्षा तथा 19 प्रतिशत भाग में अस्थायी सुरक्षा प्राप्त हुई है। तेरह प्रतिशत भाग अभी ऐसा है जहाँ सुरक्षा की कोई व्यवस्था नहीं हो सकी है।
अब नंबर चार आता है काश्तकारों को मालिक होने का अधिकार। परिश्रमी काश्तकारों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से विभिन्न राज्यों ने भूस्वामित्व के अधिकार संबंधी अधिनियमों को लागू किया है। प्रारंभ में भूस्वामित्व का अधिकार प्राप्त करना ऐच्छिक था, परंतु तीसरी योजना में ऐच्छिकता को हटा दिया गया, क्योंकि ऐच्छिक होने पर इन अधिकारों का प्रयोग नहीं हो पाया था। विभिन्न राज्य सरकारों ने यह कार्य अलग अलग रीतियों से किया है। कौन कौन सी रीतियों से किया है? नंबर ए, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश व राजस्थान में काश्तकारों को मालिक कर दिया गया और पूर्व मालिकों को उचित किस्तों में पैसा मिलता रहे, इस बात की व्यवस्था कर दी गई। दूसरा, दिल्ली में सरकार ने मुआवजा देकर स्वयं स्वामित्व प्राप्त कर लिया और काश्तकारों को मालिक बना दिया। वहाँ सरकार ने व्यवस्था की कि उसे उचित किस्तों पर काश्तकारों से मुआवजा मिल जाए। से उत्तर प्रदेश तथा केरल ऐसे राज्य हैं जहाँ सरकार ने भूस्वामित्व के अधिकार स्वयं प्राप्त कर लिए और काश्तकारों को छूट दे दी कि वे चाहें तो निर्धारित मुआवजा देकर मालिक बन जाएँ अथवा सामान्य लगान देकर खेती करते रहें। अनुमान है कि अब तक 30 लाख काश्तकारों तथा बटाईदारों को 70 लाख एकड़ भूमि का स्वामित्व प्राप्त हो चुका है। इस दिशा में प्रगति और भी आगे जारी है। नेक्स्ट, तीसरा आता है जोतों का सीमा निर्धारण। हमारे देश में भूमि का बंटवारा बहुत ही असंतुलित है। कृषि जाँच समिति के अनुसार समस्त कृषि क्षेत्र की 34.4 प्रतिशत भूमि पर 4.5 प्रतिशत व्यक्ति ही खेती करते हैं। पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत भूमि पर छियासठ दशमलव नौ प्रतिशत व्यक्ति खेती करते हैं और लगभग उन्नीस प्रतिशत व्यक्ति भूमिहीन हैं, जिनके पास कोई भी ज़मीन जायदाद नहीं है। अतः सामाजिक न्याय तथा समानता की दृष्टि से जोत की सीमा का निर्धारण करना आवश्यक है। इतना ही नहीं, सीमा निर्धारण से भूमि के प्रबंध एवं प्रयोग में कुशलता आती है। अतिरिक्त भूभाग पर भूमिहीन मजदूरों को बसाया जा सकता है तथा अतिरिक्त भूमि का प्रयोग करके अनार्थिक जोतों को आर्थिक जोतों में परिवर्तित किया जा सकता है। भारत के कुछ राज्यों में इस संबंध में कानून बनाए गए हैं, किंतु उनमें एक तो जोत की सीमा बहुत ऊँची रखी गई है और दूसरे सीमा निर्धारण के लिए परिवार को इकाई न मानकर व्यक्ति को इकाई माना गया है। इसके अतिरिक्त अनेक प्रकार की छूटें भी दी गई हैं। उन्नीस सौ बहत्तर को नई सीमा नीति का निर्धारण किया गया, जिसके परिप्रेक्ष्य में गोवा व उत्तर के कुछ राज्यों को छोड़कर सभी राज्यों में अधिकतम सीमा कानून पारित किए गए। अभी तक मात्र उनतीस दशमलव आठ लाख हेक्टेयर भूमि को अतिरिक्त भूमि घोषित किया जा सका है, जिसमें इक्कीस दशमलव आठ लाख हेक्टेयर भूमि का वितरण पचपन दशमलव आठ लाख लोगों में किया जा सका है। अब आता है चौथा और लास्ट कृषि पुनर्गठन। नंबर एक, चकबंदी। योजना आयोग प्रारंभ से ही चकबंदी कार्यक्रम को सर्वोच्च प्राथमिकता के पक्ष में रहा है। सरल शब्दों में कई छोटे छोटे और बिखरे हुए खेतों को एक बड़े खेत में बदलना ही चकबंदी है, जिसे कंसोलिडेशन कहते हैं। भारत में चकबंदी की प्रगति बड़ी मंद रहती, मंद रही है। यानी चकबंदी क्या है? जैसे कि एक किसान है और उसका नाम मांगेराम है और उसकी दस जगह भूमि है, यहाँ चार बीघे, वहाँ पाँच बीघे, कहीं तीन बीघे। तो जब चकबंदी होती है तो उसकी जितनी भी भूमि है उसका जोड़कर सारा चक एक जगह आ जाता है, यानी ऐसी जगह जहाँ पर कि रास्तों की व्यवस्था हो सभी किसानों के लिए। चकबंदी का यही आशय है कि जिसकी बिखरी हुई भूमि है वो सब एक ही खेत के रूप में उसे प्राप्त हो जाती है। नंबर दो, भूमि के प्रबंधन में सुधार। भूमि सुधार के अंतर्गत प्रथम व द्वितीय योजना में भूमि के कुशल प्रबंध पर बल दिया गया। इसके अंतर्गत भूमि को समतल बनाना, कृषि योग्य अगर भूमि नहीं है तो उसे कृषि योग्य बनाना, भूमि का विकास करना, उसमें कुछ उन्नत बीजों का प्रयोग करना, ये सब रहा है। नंबर थ्री, सहकारी खेती। देश के कृषि ढांचे का ढांचे का पुनर्गठन सहकारिता के आधार पर किया जा रहा है और जितनी भी हमारी पंचवर्षीय योजना है उन सब के अंतर्गत इनको और भी ज़्यादा डेवलप करने पर जोर दिया जा रहा है। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने संयुक्त सहकारी खेती को कृषि सुधार का अंतिम लक्ष्य घोषित किया और इसी के परिणाम स्वरूप सहकारी कृषि के विकास में तेजी आई। नंबर चार, भूमिहीनों को बसाना तथा भूदान व ग्रामदान आदि भारत में भूमिहीन मजदूरों को बसाना एक जटिल समस्या है। आज भी ग्रामीण जनसंख्या का लगभग 19 प्रतिशत अंश ऐसा है जिसमें भूमिहीन श्रमिक बहुत रहते हैं। आज भी भूमिहीन है, उनके पास कोई भी खेती की ज़मीनें नहीं हैं, रहने के लिए ज़मीनें नहीं हैं।
तो भूदान एक क्या है? भूदान। भूदान का मतलब है पृथ्वी का दान करना, अर्थात अपनी भूमि का दान करना। भूदान एक सामाजिक तथा आर्थिक आंदोलन है जिसका सूत्रपात यानी शुरुआत आचार्य विनोबा भावे ने उन्नीस सौ इक्यावन में किया था। इस आंदोलन के उद्देश्य की व्याख्या करते हुए आचार्य विनोबा भावे ने कहा था, इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य बिन, बिना संघर्ष के इस देश में सामाजिक एवं आर्थिक दुर्व्यवस्था को दूर करना है। भूदान आंदोलन भूमिहीन व्यक्तियों को बांटने के लिए स्वेच्छा से भूमिदान का अनुरोध करता है। कृषि से भिन्न अन्य क्षेत्रों में ये आंदोलन जीवन दान, संपत्ति दान, साधन दान आदि रूपों में चल रहा है। इस प्रकार से ये भूदान की व्यवस्था की, जो कि गरीब और जो भूमिहीन लोगों को भूमि मिल सके उसके आशय से। लेकिन इसकी कुछ आलोचनाएँ भी हुई हैं। अर्थात वो आलोचनाएँ क्या हैं? नंबर एक, भूमि सुधार कार्यक्रम को समन्वित रूप से लागू नहीं किया गया। नंबर दो, सहकारी कृषि समितियों का निर्माण प्राय बड़े भूस्वामियों द्वारा किया गया और उन्होंने ही सहकारी सुविधाओं का लाभ उठाया। तीसरा, भारत में भू सुधार नीति अत्यंत विलंबपूर्ण रही, यानी बहुत बाद में शुरू किया गया इसको, और इसमें बहुत सारी लोगों के बीच में, किसानों के बीच में मुकदमेबाजी हो गई। नंबर चार, भूमि सुधार नियमों में होने वाले परिवर्तन ने भूस्वामियों में अनिश्चितता की भावना उत्पन्न कर दी। पांचवा, प्रशासन का दृष्टिकोण भूमि सुधार में सहायक सिद्ध नहीं हुआ। आज भी कई क्षेत्रों में उच्च लगान लागू हैं। अनेक राज्यों में आज भी भूमि संबंधी अभिलेख अपूर्ण है। अतः ये बहुत अधिक सफल नहीं रहा। लेकिन इसको सफल बनाने के लिए कुछ सुझाव भी दिए गए हैं। जो इसके दोष हैं वही इसके सुझाव हैं। अर्थात नंबर एक है, केंद्रीय भूमि सुधार आयोग की सिफारिशों को शीघ्र लागू किया जाए। दूसरा, सीमा से अधिक भूमि को सरकार स्वयं अपने नियंत्रण में ले ले, यानी एक फिक्स कर दिया जाए कि इससे ज़्यादा भूमि किसी भी किसान के नाम नहीं हो सकती, यदि है तो उससे उसे ले लिया जाए। तीसरा, कृषकों को बेदखल करने वाले भूस्वामियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाए। सरकार बेनामी हस्तांतरणों को मालूम करके सीमा से अधिक भूमि का स्वयं अधिग्रहण करे। ग्रामों में भूमिहीनों को आवास हेतु भूखंड दिए जाएँ। कृषि में न्यूनतम वेतन को तुरंत लागू किया जाए। सीमावर्ती क्षेत्रों में भू वितरण में भूतपूर्व सैनिकों को प्राथमिकता प्रदान की जाए। गलत आवंटन तथा अनुचित हस्तांतरण में सहयोग देने वाले जो अधिकारी हैं उनके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाए।
विधवाओं को, महिलाओं, नाबालिग बच्चों को, पूर्व भूतपूर्व सैनिकों को, अपंग सैनिकों को भूमि दी जाए। जो लोग अन्य लोगों की भूमि पर खेती करते हैं उनकी बेदखली को रोका जाए और जो प्रति भूमियों के वितरण हेतु उचित व्यवस्था हो तथा ऐसे क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधाओं का विस्तार किया जाए। जहाँ प्रति भूमि, जहाँ सिंचाई की कोई सुविधा ही नहीं है, ऐसी जो बंजर भूमि पड़ी है उनको भी कारगर बनाया जाए। तो भूमि सुधार का ये आशय है, अर्थात एनालिसिस से स्पष्ट होता है कि भू सुधार की दिशा में सभी योजनाओं में बहुत अधिक महत्वपूर्ण कार्य तो हुए हैं, लेकिन उतना कारगर ये नहीं रहा जितना कि होना चाहिए था। अभी इसमें और भी अधिक सुधार अपेक्षित हैं और इसी के साथ ये तुम्हारा टॉपिक समाप्त होता है। Thank you very much.